स्कूली बच्चों को सरकारी सुविधाओं का लाग दिलाने और अन्य सुविधाओं से लाभाविन तो होने के लिए आधार काट कहोना आवश्यक है इसके लिए हाल में ही सरकार के द्वारा विध्यापती नगर प्रखंड के दो हाई स्कूलों में आधार सेंटर स्थापित किया गया जहां प्रखंड अंतरगत सभी स्कूली शात्र शात्राओं का निश्चुल का आधार काट बनाया चाना है ताकि उन्हें किसी भी तरह की परिशानी ना हो लेकिन विध्यापती उच्चतर माधिमिक विध्याले मव वाजितपूर डक्षिन में आधार काट बनाने के नाम पर बड़ा खेल चल रहा है यहां प्रती शात्र एक सो पचास से दो सो रुपए की राशी अवैत तरीके से वसूली जारी है इतना ही नहीं आधार केंदर के सामने काउंटर लगा कर दस रुपए में आवेदन प्रपत्र भी बेचो जाते हैं शुकरवार को आधार सेंटर पर बड़ी संख्या में आधार काट बनवाने आए स्कूली बच्चों के अभी भावको ने आधार ऑपरेटर पर आरोप लगाते हुए कहा कि ऑपरेटर के द्वारा फर्म जमा कराने के लिए दस दिन बाद आधार बनाने के लिए बुलाया जाता है लेकिन बीस दिन हो जाने के बाद भी आधार नहीं बन पाता है दूसरी और प्रतिशात्रे 150 से 200 रुपे लिए जा रहे हैं अभिभावकों ने बताया कि ऑपरेटर से जिसकी साठ गाट रहती है या जो अधिक पैसे देते हैं उनका आधार उसी समय बन जाता है वही कम्प्यूटर ओपरेटर विक्रम कुबार ने कहा कि नया आधार निश्शुर्क बनाया जा रहा है केवल आधार अपडेट या नाम में सुधार के लिए 100 रुपे लिए जाते हैं अपडेट का किना रुपार अपडेट का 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 रुपार लिए नीचावी पेसा नहीं ले रहा हैं अअब लोग बता रहा हैं आप लोग को देखते हैं तो दिन से लट रहा है हम नोज हुआ हुआ हो ची से लट रहे हैं कि अवर्मेकर